दोस्तों, आज से पहले मैंने Bajaj emi card के ऊपर बहुत सारी वीडियो बनाई है और उन वीडियो पे आपका बहुत अच्छा प्यार देखने को मिला है। आप लोगों ने खूब पसंद किया उन वीडियो पे और बहुत सारे लोगों ने मेरे को कमेंट्स भी किया है। लेकिन दोस्तों, प्रॉब्लम इस बात की है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो Bajaj emi card को बनवाने के बाद भी अलग-अलग तरह के प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। और मैंने कमेंट्स में देखा तो मेरे को लगा क्यों ना मैं एक वीडियो बना दूं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो कि कमेंट्स नहीं कर पाते हैं, तो उन लोगों की भी हेल्प हो। तो यही सोचकर दोस्तों मैं आज इस वीडियो को बना रहा हूं और इस वीडियो में मैंने अपने कॉपी में छः मेजर प्रॉब्लम को नोट डाउन किया है और मैं उन क्वेश्चंस को आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं जो Bajaj emi card को बनवाने के बाद ज़्यादातर इन क्वेश्चंस को पूछा जाता है। तो I hope दोस्तों आप इस वीडियो के साथ बने रहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को Subscribe कर लेना, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियोस आपके लिए रेगुलर लेकर आता रहता हूं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपने कॉपी में छः मेजर क्वेश्चंस को उठाया है जो कि ज़्यादातर Bajaj emi card के ऊपर क्वेश्चंस को पूछा जाता है और मैं अब एक एक क्वेश्चंस को आपके सामने रखने वाला हूं और उस क्वेश्चन का जो प्रॉपर सॉल्यूशन है वो भी मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा और आपको हो सकता है अगर आप प्रॉब्लम को फेस करेंगे तो इस वीडियो में आपको बेशक सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि क्या हम ऑनलाइन घर बैठे Bajaj finance emi card को बनवा सकते हैं, यानी हमें कहीं भी ना जाना पड़े, हम घर पे बैठ के बनवा सकते हैं। तो मेरा क्वेश्चन का आंसर होगा दोस्तों कि हाँ, आप कर सकते हैं। आप अपने मोबाइल फ़ोन से बिल्कुल Bajaj emi card को अप्लाई कर सकते हैं और बेशक आपको 10 मिनट भी नहीं लगता है, आपका कार्ड एक्टिवेट भी हो जाता है। लेकिन वहाँ पे आपको पाँच सौ सड़सठ रुपये का पेमेंट करना होता है। और दोस्तों आप सीखना चाहते हैं कि कैसे आप Bajaj finance emi card को अप्लाई करेंगे तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आई बटन में भी दे दूंगा। वहां पे मैं आपको एक्सप्लेन किया हूं कि कैसे आप Bajaj emi card को बनवा सकते हैं, आप बेशक देख लीजिएगा। दूसरे नंबर पे जो क्वेश्चन दोस्तों वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़्यादातर लोग इसी तरह के क्वेश्चन को पूछते हैं, जैसे कि ई मैंडेट क्यों करना पड़ता है, ई मैंडेट होता क्या है, क्या बिना ई मैंडेट किए हम ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं, मीन्स किसी भी ऑनलाइन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे जाके, जैसे कि अमेज़न हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, मिंत्रा हो गया, इन सारे प्लेटफॉर्म पे Bajaj emi card का यूज़ करके कोई भी प्रोडक्ट को बाय कर सकते हैं बिना ई मैंडेट किए हुए। तो मेरा आंसर होगा दोस्तों कि नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते हो, क्योंकि कंपनी का कुछ प्रोसीड्योर है जो कि आपको फॉलो करना पड़ता है। कंपनी आपको बोलती है कि अगर आप हमारे कार्ड के थ्रू कोई भी सामान खरीदना चाहते हैं तो आपको ई मैंडेट करना होता है। अब दोस्तों मैं आपको बिल्कुल सरल भाषा में समझाता हूं कि ई मैंडेट होता क्या है। तो मान के चलिए आप कोई भी प्रोडक्ट को बाय करना चाहते हैं Bajaj emi card का यूज़ करके और आप बाय कर लेते हैं, तो बाय करने के बाद जो आपका ईएमआई होता है वो ईएमआई आप कंपनी को चुकाओगे कैसे? तो कंपनी वही बोलती है कि हमें आप अपना बैंक डिटेल साझा करो ताकि हम आपके ईएमआई को वहां से काट सकें।
तो इसी को दोस्तों हम सरल भाषा में ई मैंडेट बोलते हैं और कुछ मतलब नहीं होता है ई मैंडेट का। बस कंपनी को आपको अपना बैंक डिटेल प्रोवाइड करना होता है ताकि जो आपका ईएमआई होता है वो ऑटो डेबिट हो जाए आपके अकाउंट से और कोई मतलब ई मैंडेट का नहीं होता है। अब दोस्तों हमारे सामने जो तीसरा क्वेश्चन है, अब बजाज कार्ड अप्लाई कर लिया है हमने पर ई मैंडेट पेंडिंग आ रहा है और जब मैं एप्लीकेशन को ओपन करता हूं और वहां पे अप्लाई करने की कोशिश करता हूं और रजिस्टर पर मैं क्लिक कर रहा हूं तो वहां पे मेरे को ऑप्शन नहीं आ रहा है, कमिंग सून दिखा रहा है। तो जी हाँ दोस्तों, जब मैं भी खुद ऐसा काम कर रहा था तो मेरे साथ भी ऐसा हो रहा था कि मैं रजिस्टर वहां से नहीं कर पा रहा था। लेकिन दोस्तों आपको ई मैंडेट रजिस्ट्रेशन करना होता है। अगर आप ये सीखना चाहते हैं तो इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहां पे जाके दोस्तों आप देखकर सीख सकते हैं कि कैसे आपको अपना ई मैंडेट करना होता है, यानी अपना बैंक डिटेल कैसे कंपनी को सबमिट करना होता है ताकि जो आपका ईएमआई का पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट से काटा जा सकता है। अब दोस्तों हमारे सामने जो चौथा क्वेश्चन है, ई मैंडेट मेरा सक्सेसफुल हो चुका है पर अभी भी पेंडिंग आ रहा है। तो जी हाँ दोस्तों, हाल ही में मैंने अपना ई मैंडेट कंप्लीट किया है, लेकिन ई मैंडेट कंप्लीट करने के बाद मैसेज सक्सेसफुल आने के बाद भी मेरा जब एप्लीकेशन को मैं ओपन कर रहा था तो वहाँ पे मेरे को पेंडिंग आ रहा था। तो मैं थोड़ा सा घबरा गया दोस्तों, क्योंकि मैंने अपना जो प्राइवेसी डेटा है वो कंपनी को दिया था, जैसे कि बैंक अकाउंट का जो डिटेल्स है। तो सीधा मैंने कॉल कर दिया कस्टमर केयर को और कस्टमर केयर से मैंने पूछा कि मैंने अपना ई मैंडेट प्रोसेस कंप्लीट कर लिया है, सक्सेसफुल का भी मैसेज आ चुका है, आप मेरे नंबर पे चेक कर सकते हो। लेकिन अभी भी एप्लीकेशन को जब मैं ओपन करता हूं तो वहां पे मेरे को पेंडिंग शो कर रहा था। तो मैंने कस्टमर केयर से पूछा तो कस्टमर केयर ने मेरे को बोला कि आपने कौन से बैंक अकाउंट को वहां पे लिंक किया है। तो मैंने बोला आईसीआईसीआई बैंक को मैंने लिंक किया है। लिंक करने के बाद वो बोलते हैं कि आपको चार से पाँच दिन तक वेट करना होता है, वो कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है, यानी जो आपकी बैंक है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि कितना टाइम आपको लगता है। लेकिन बेसिकली आपको मिनिमम पाँच दिन रुकना होता है। पाँच दिन के बाद अगर आप अपने एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो वहाँ पे देखोगे कि आपका सक्सेसफुल हो जाएगा और बाद में अगर आप प्रोडक्ट को बाय करना चाहते हैं तो आप बाय कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो पांचवें नंबर पे मेरा क्वेश्चन है, सर मेरा सारा कुछ ओके है, यानी बजाज कार्ड अप्लाई कर लिया है मैंने, ई मैंडेट भी कंप्लीट हो चुका है, पर मैं ऑनलाइन किसी भी ई कॉमर्स कंपनी से प्रोडक्ट बाय करने जाता हूं तो प्रोडक्ट बाय नहीं कर पा रहा हूं। अब देखिए दोस्तों, इसी क्वेश्चन को बहुत सारे लोग घुमा के पूछते हैं कि हमें Bajaj finance कार्ड से पहली बार ऑफलाइन शॉपिंग क्यों करना पड़ता है, यानी स्टोर पे जाके कोई भी प्रोडक्ट को फिजिकली क्यों बाय करना पड़ता है। तो ये दोनों क्वेश्चन दोस्तों सेम है। यहाँ पे इस क्वेश्चन का आपको सॉल्यूशन मैं बताता हूँ कि देखिए होता क्या है कि कंपनी का मैंडेटरी ऑप्शन है, यानी कंपनी का पॉलिसी ही है कि अगर आप एक नए यूज़र है, आपने नया Bajaj emi card बनवाया है तो पहली बार आप लिख के ले लो, आप कुछ भी नहीं कर पाओगे, आपको ऑफलाइन शॉपिंग करना होता है। आप चाहे दस हज़ार का प्रोडक्ट बाय कर लो, पंद्रह हज़ार का बाय कर लो, पाँच हज़ार का बाय कर लो, वो डिपेंड नहीं करता है। लेकिन दोस्तों आपको कोई ना कोई प्रोडक्ट को ऑफलाइन बाय करना होता है।
उसके बाद जब आप नेक्स्ट किसी भी प्रोडक्ट को बाय करने की कोशिश करेंगे तो आप आराम से ऑनलाइन बाय कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हमें Bajaj finance कंपनी से पहली बार ऑफलाइन क्यों शॉपिंग करना होता है। तो इसका कोई भी एक जेन्युइन रीज़न नहीं है दोस्तों, बस कंपनी का अपना पॉलिसी है। कंपनी ने मैंडेटरी कर दिया है कि अगर आप एक नए यूज़र हैं, अगर आपने नया कार्ड के लिए अप्लाई किया है, अपने नया कार्ड को बनवाया है, तो पहली बार आपको ऑफलाइन शॉपिंग करना पड़ता है। तो दोस्तों I hope हमने जितने भी क्वेश्चंस के बारे में आपसे डिस्कस की, I hope आपको समझ में आ गया होगा और आपको पता चल गया होगा कि Bajaj emi card को बनवाने के बाद कौन-कौन से जो मेजर क्वेश्चन है वो आपसे आपके सामने आते हैं, आप उस तरह के प्रॉब्लम को फेस करते हैं। फिर भी दोस्तों अगर कोई क्वेश्चन है आपके दिमाग में, आप मेरे से पूछना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट का, वहाँ पे आप मेरे से जाके पूछ सकते हैं और हो सकता है आप कमेंट के माध्यम से भी मेरे से पूछ सकते हैं, मैं आपको जल्द से जल्द रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। अब यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे लोगों का ये भी क्वेश्चन होता है कि हम कस्टमर केयर को कॉल करते हैं तो कस्टमर केयर से हम बात नहीं कर पाते हैं, यानी कस्टमर केयर को हम कनेक्ट नहीं कर पाते हैं अपने कॉल पे। कुछ हमारा ऐसा क्वेश्चन होता है, हम कस्टमर केयर से पूछना चाहते हैं लेकिन हम कस्टमर केयर को कॉल नहीं कर पाते हैं। तो आइए दोस्तों अब मैं आपको अपने फ़ोन में लाइव कस्टमर केयर को कॉल करके दिखाता हूं कि कैसे आपको कस्टमर केयर को कॉल करना है और कौन से नंबर पे आपको कॉल करना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपने फ़ोन को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं सीधा कस्टमर केयर को कॉल करने वाला हूँ और इसका नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा या फिर आप यहाँ पे डिस्प्ले से भी डायल कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको स्पीकर को ऑन कर देता हूँ।
स्वागत है। आपको सूचित किया जाता है कि आपकी ईमेल आईडी हमारे साथ रजिस्टर्ड नहीं है। अपनी ईमेल आईडी अपडेट करने के लिए हमारे कस्टमर पोर्टल या Bajaj finserv ऐप पर लॉगिन करें। आप Bajaj finserv डॉट इन पर जाकर सपोर्ट फंक्शन का उपयोग कर अपनी निजी जानकारी अपडेट करने की विधि जान सकते हैं। एक्सक्लूसिव ऑफर्स के लिए एक दबाएं। अपने ईएमआई नेटवर्क कार्ड के लिए दो दबाएं। अपनी पसंदीदा भाषा बदलने के लिए तीन दबाएं।
तो यहाँ पे आपको दो दबाना है।
ईएमआई नेटवर्क कार्ड के लॉस या ब्लॉक संबंधी सूचना देने के लिए एक दबाएं। अपने लोन स्टेटमेंट प्राप्त करने या अपने ईएमआई नेटवर्क कार्ड की लिमिट बढ़ाने के लिए दो दबाएं। अपने लिए उपलब्ध एक्सक्लूसिव ऑफर्स की जानकारी के लिए तीन दबाएं। मेन मेन्यू पर वापस जाने के लिए आठ दबाएं।
तो यहाँ पे भी आपको दो दबाना है।
लोन कैंसिलेशन प्रोसेस जानने के लिए एक दबाएं। अपना CVV, card expiry date, EMI network card number तुरंत प्राप्त करने के लिए दो दबाएं। अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी की जानकारी अपडेट करने के लिए तीन दबाएं। हमारे कस्टमर सर्विस रिप्रेजेंटेटिव से बात करने के लिए चार दबाएं।
अब यहाँ पे अगर आप कस्टमर रिप्रेजेंटेटिव से बात करना चाहते हैं तो आपको चार दबाना होता है। तो चलिए मैं चार पे प्रेस कर देता हूँ।
क्षमा करें, कृपया प्रतीक्षा करें।
तो यहाँ
हम आपकी कॉल हमारे कस्टमर सर्विस रिप्रेजेंटेटिव को ट्रांसफर कर रहे हैं।
तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आप अब कस्टमर केयर से बात कर सकते हैं।
ये कॉल ट्रेनिंग और गुणवत्ता कारणों से रिकॉर्ड की जा सकती।
फिलहाल मैं बात करना नहीं चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं सिंपली कट कर देता हूँ। लेकिन दोस्तों यही बिल्कुल जेन्युइन प्रोसेस है और आपको बिल्कुल भी कहीं पे आपको वेट नहीं करना पड़ता है। जैसे कि मैंने आपको बताया है, आप अगर स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हैं तो आप इजीली कस्टमर केयर से बात कर सकते हैं और अपने क्वेरी को वहाँ पे रख सकते हैं और आपको इंस्टेंट उसका सॉल्यूशन भी मिल जाता है। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और आपका जो भी क्वेश्चन है इस वीडियो में हमने अपने तरफ से 100% उस क्वेश्चन को हल करने की कोशिश की है। फिर भी दोस्तों अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम पे जाके मेरे को मैसेज कर सकते हैं। मैं आपके सवालों का ज़रूर जवाब दूंगा। और I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल पे आप नए होंगे तो चैनल को Subscribe kar lena, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियोस आपके लिए रेगुलर लेकर आता रहता हूं। तो मिलते हैं दोस्तों फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।